हेलो गाइस, स्वागत है आपका धमाकेदार सेशन में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ प्रमुख देश जो जिनके बारे में एग्जाम में पूछा जाता है, उनकी कैपिटल एंड करेंसी, मतलब राजधानी एवं मुद्रा, उनकी मुद्रा और राजधानी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है गाइस ये, इसको do like share as much as possible guys. बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है और इससे डेफिनेटली आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे गाइस, ये आप देख लीजिएगा। चलिए तो फिर टाइम वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम world gk, ये static gk का टॉपिक है, है ना, इससे एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो हम मेन मेन जो अब इतने सारे देश हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे नहीं, है ना, जो एग्जाम में आते ही नहीं हम काय को डिस्कस करेंगे उनके बारे में। हम मेन मेन चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, डेफिनेटली जो एग्जाम में क्वेश्चन इनसे बनेगा। तो कैपिटल एंड करेंसी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करने वाले हैं अपने कहाँ के, अपना कहाँ पर हैं हम, एशिया में हैं, एशिया महाद्वीप में हैं। एशिया महाद्वीप से स्टार्ट करते हैं, है ना। तो हम स्टार्ट करने वाले हैं एशियन सब कॉन्टिनेंट से, है ना। मतलब कि एशिया महाद्वीप में प्रमुख प्रमुख देश हैं, है ना, जिनके बारे में एग्जाम में पूछा जाता है, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे, है ना। तो सबसे पहले क्या होना चाहिए आपके हिसाब से भाई? सबसे पहले हमारा प्यारा क्या होना चाहिए, भारत होना चाहिए, है ना। क्यों? हम खुद चाहते हैं कि हमारा भारत नंबर वन रहे, है ना। भारत का तो पता ही है ये कैपिटल क्या है, New Delhi and currency Indian rupee, ठीक है। नेक्स्ट कंट्री की ओर जाते हैं, है ना। नेक्स्ट कंट्री हमारी क्या होगी, क्या होगी, नेक्स्ट कंट्री है हमारी जापान। जापान के बारे में डिस्कस करते हैं। जापान की कैपिटल क्या है, टोक्यो है। जापान की कैपिटल टोक्यो हो। करेंसी क्या होगी, करेंसी होगी जापानीज येन, जापानीज येन, है ना। याद रखना है हमको, करेंसी याद रखना है। कैपिटल टोक्यो तो याद होगा, करेंसी हमको याद रखना है ना। यही पूछे ज़्यादातर एग्जाम में। अभी जो R R B J, R R B J E का पेपर हुआ था, उसमें R R B J E 2019 में जो पेपर हुआ था, है ना, उसमें क्या पूछा था, यही पूछा था, जापान की क्या करेंसी। नेक्स्ट हमारी कंट्री होगी, क्या होगी, नेक्स्ट हमारी कंट्री है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया कैपिटल, कैपिटल क्या होगी, कैपिटल होगी जकार्ता। कैपिटल जकार्ता। गाइस ध्यान रखिए, अभी प्रेजेंट में जकार्ता है, है ना। आगे चल के इसकी एक न्यू कैपिटल होने वाली है जिसका नाम है ईस्ट कलीमंतर। ईस्ट कलीमंतर, ईस्ट कलीमंतर होने वाली है, है ना। वो बाद में होने वाली है, अभी ना और कुछ फिक्स नहीं है उसका डेट कब है, मगर वो होने वाली है तब तो कन्फर्म है। प्रेजेंट में अभी जो बात करूं, अभी की डेट में जकार्ता इसकी कैपिटल है। करेंसी की बात करें, इंडोनेशियन रुपया, रुपया इसको आप कैसे याद रखेंगे, रुपया, है ना, इंडोनेशियन रुपया, है ना। तो ये हमारी करेंसी हो गई इंडोनेशिया की। नेक्स्ट कंट्री है, नेक्स्ट कंट्री क्या है, नेक्स्ट कंट्री है थाईलैंड। थाईलैंड, थाईलैंड में क्या है फेमस है, थाईलैंड में सफ़ेद हाथी फेमस है गाइस, थाईलैंड के सफ़ेद हाथी। चलिए इसकी कैपिटल की बात करें, कैपिटल होगी बैंकॉक। थाईलैंड की कैपिटल होगी बैंकॉक।
करेंसी इसकी होगी थाई बाट, थाई बाट, है ना। थाईलैंड की बात करें तो इसमें सम्मेलन होते रहते हैं। अभी अभी जो 2019 का जो एससीओ का समिट हुआ था ना, सम्मेलन शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का, वो वहीं पर हुआ था, है ना। बहुत से मेन मेन जो होते हैं सम्मेलन वहाँ होते रहते हैं। कहाँ पर? थाईलैंड में, है ना। थाईलैंड के बारे में हमें जानकारी होना चाहिए। कैपिटल पता है, करेंसी क्या है, थाई बाट, है ना। और थाईलैंड के बारे में और भी बहुत सी जानकारी हमें पता होना चाहिए। अगली बात करें, नेक्स्ट कंट्री क्या होगी? नेक्स्ट कंट्री फिलीपींस। फिलीपींस के बारे में एग्जाम में पूछ लेता है गाइस, तो इसकी कैपिटल क्या होगी? मनीला, मनीला, मनीला। तो और करेंसी क्या होगी? Philippines peso, peso guys currency याद रखना है। कैपिटल तो एग्जाम में पूछा ही जाता है, न्यू ट्रेंड में करेंसी भी पूछा जा रहा है। क्यों? कैपिटल देखिए मनीला है ना, जो अपना एशियन डेवलपमेंट बैंक है उसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मनीला में है, है ना। ये पूछ लेगा मनीला फिलीपींस में, है ना। तो ये इन सब चीज़ों की जानकारी हमें होना चाहिए, है ना। तो गाइस जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको दे रहा हूँ, चाहे तो आप इससे नोट डाउन कर भी सकते हैं। नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट हमारी कंट्री होगी Singapore. Guys most developed country Singapore, developed country की बात कर रहे हैं, हाँ सिंगापुर है। और इसकी हम कैपिटल की बात करते हैं, कैपिटल सिंगापुर, सिंगापुर सिटी है ना। और करेंसी क्या होगी? डॉलर, है ना। हमें इसकी करेंसी याद रखना है, डॉलर, डॉलर। भाई हाई क्वालिटी डेवलप्ड कंट्री है तो करेंसी सीधी सी बात है, डॉलर तो होना ही चाहिए। साउथ कोरिया, अगली कंट्री है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया की बात करें, हमें याद रखना है साउथ कोरिया के बारे में। एशियन सब कॉन्टिनेंट से आप अभी ये पार्ट वन है, सेकंड भी आएगा, है ना। तो हमें मेन मेन जो कंट्रीज हैं उनके बारे में तो याद रखना ही रखना है। अगर याद नहीं रखेंगे तो क्या होगा भैया, एग्जाम में फेल हो जाएंगे, सीधी बात है, है ना। तो याद रखना है। कैपिटल सियोल, कैपिटल सियोल है, करेंसी है वोन। साउथ कोरिया इसलिए याद रखना है क्योंकि नॉर्थ कोरिया जो रहता है चर्चे में रहता है, है ना। तो ऐसा थोड़ी कि नॉर्थ कोरिया के बारे में पूछे गए एग्जामिनर, है ना। नॉर्थ कोरिया के जस्ट पास में देखिए आप मैप में साउथ कोरिया दिख रहा है, वही पटक देगा उठा के, तो क्या कर लेंगे। तो हमें याद रखना है, कैपिटल भी याद रखना है, सियोल है, करेंसी वोन है, ठीक है गाइस, याद रखना है। नेक्स्ट कंट्री क्या होना चाहिए, क्या है होगी अपनी वियतनाम। वियतनाम भी गाइस याद रखना है, वियतनाम के बारे में भी याद रखना है हमको। कैपिटल इसकी होगी हनोई, कैपिटल इसकी क्या है हनोई। करेंसी की बात करें वियतनामीज डोंग। गाइस मेरा एक सजेशन है आप लोगों से कि आप जो करेंसी याद करते हो ना, डॉलर हो गई, पैसों अपना रुपीस हो गई, पाउंड हो गई, है ना, ऐसे डायरेक्ट ऐसा ना याद करें, है ना। जिस जैसे अभी ये कंट्री है अपनी वियतनाम, है ना, वियतनाम की डोंग है, तो उसके पहले आप अपने मन से वियतनामीज लगा सकते हैं, या तो इंडियन, जैसे अभी इंडिया की पता भाई रुपी है, और उसके आगे आप इंडियन रुपीज़ लगा लीजिए। क्यों? क्योंकि तुरंत आपके दिमाग में क्लिक करेगा, क्योंकि एग्जाम के समय यही कन्फ्यूज़न रहता है कि डॉलर, डॉलर कहाँ, कौन से देश की डॉलर, ये के, कौन से देश की रुपीज़, कौन से देश की पैसों, कौन से देश की ये, तो उसके पहले उस देश का नाम लगा लो ना, क्या जाता है, याद तो कर ही रहे हैं हम, है ना। तो उस देश का नाम और साथ में उसकी करेंसी साइड में रख, याद रखना है। तो जैसे ही करेंसी आएगी ना दिमाग में, जैसे डॉलर आएगा, डॉलर के पहले तुरंत दिमाग में क्लिक करेगा। डॉलर तो बहुत जगह है, सिंगापुर में भी है, यहाँ भी है, यूएस में भी, ऐसी चीज़ों में है, है ना। तो ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट कंट्री की बात करें, प्रवचन बहुत हो गए। नेक्स्ट कंट्री है लेबनान। लेबनान की बात करें, लेबनान याद रखना है, कैपिटल होगी बेरुत। बेरुत, बेरुत। मैंने, मैं अपनी बात करूं, अपनी मैंने कैसे याद किया था, मेरठ है यूपी में, है ना, उस हिसाब से रिलेट करके मैंने बेरुत याद कर लिया, तो वो जल्दी याद हो गया, ठीक है। तो लेबनान की कैपिटल है बेरुत। करेंसी की बात करें, लेबनीज पाउंड। लेबनीज पाउंड कोशिश जरूर ये कीजिए कि केवल पाउंड याद ना रखें, उसके पहले देश का नाम जरूर लगाएं, क्योंकि एंड में जब एग्जाम में जब क्लिक करेगा पाउंड या डॉलर, उसके पहले आपकी कंट्री भी क्लिक कर दी जाएगी, है ना, यही है। नेक्स्ट कंट्री होगी म्यांमार, हमारा बर्मा। बर्मा था 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से बर्मा को अलग कर दिया गया था भारत से, ठीक है। तो बात करें बर्मा की कैपिटल क्या होगी, बर्मा की कैपिटल नेपिदा, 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 ऐसे याद रखना, नेपिदा, नेपिदा। करेंसी होगी क्यात। करेंसी गाइस पूछ ली जाती है, क्यात इंपॉर्टेंट है, SSC CGL में आ चुका है करेंसी इसकी क्यात, है ना, है ना। तो एशियन सब कॉन्टिनेंट और ज़्यादातर एशियन सब कॉन्टिनेंट से ही क्वेश्चन बनते हैं, तो ये हमें याद रखना है। Thank you guys for watching, please like, do like, share, subscribe as much as possible. Session पसंद हो गया आया होगा तो कमेंट में ज़रूर बताएं कि कैसा लगा। तब तक के लिए गुड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही धमाकेदार वीडियो आपके लिए आते रहेंगे, मिलते रहेंगे, बस कहीं मत जाइएगा, बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ। धन्यवाद।